हाय फ्रेंड, जमुना किचन में आप सभी का स्वागत है। आज की रेसिपी है, आज मैं पराठा बना रही हूँ। तो आज मैं नए तरीके से पराठा बना रही हूँ। आज मेरी घर से, आज मेरी घर में पड़ोसन आई है, वह बोल रही भाई दीदी आप कैसे पराठे बनाती हो, हमारा पराठा तो बच्चे स्कूल से खाते नहीं, वापस लेके आ जाते हैं। तो दीदी हाय फ्रेंड, जमुना किचन में आप सभी का स्वागत है। आज की रेसिपी, आज मैं पराठा बना रही हूँ। अब मैं पराठे बनाती समय मेरे घर मेरी पड़ोसन आई, दीदी आप कैसे पराठे बनाती हो, मेरे पराठे तो मेरे बच्चे खाते नहीं, स्कूल से वापस ले आते हैं, इसलिए मैं आपके घर आई, तो आप कैसे बनाते हैं मुझे भी बताइए, आप बना बनाते हो ऐसे पराठे। तो मैं मेरी पड़ोसन को बताने लगी भाई ऐसे ऐसे बनाना। तो ये मैंने एक कटोरी आटा ले लिया है, थोड़ा और ले लेती हूँ मैं। तो ये ले लिया मैंने। अब इसके अंदर, अब इसके अंदर मैं डाल देती हूँ। तो ये मैंने आलू का पेस्ट बना रखा है, तो ये आलू भी डाल देती इसके अंदर, आटे के अंदर। आलू को अच्छी तरह बॉईल करके इसको अच्छी तरह छिलका उतार के इसको गुथ के फिर डाला आटा के अंदर। और अब डाल देते इसमें हरी मिर्च, ये मैंने हरी मिर्च भी काट कर रखी थी। और उसके बाद डालूँगी मैंने एक प्याज को काट के बारीक बारीक टुकड़े में काट कर रखा है। अब डाल देती हूँ मैं धनिया, धनिया भी काट के रखा था मैंने। बच्चे कैसे पराठा को वापस लाते, बच्चे इतना खुश होकर खाएँगे। और अब डाल देते हैं स्वाद के अनुसार नमक। तो ये मैंने स्वाद के अनुसार नमक डाल दिया है। और ये चुटकी पर मैंने लाल मिर्च भी डाल देती हूँ। अब बारी आ गई दही डालने की, मैं आज दही भी डालूँगी इसके अंदर। तो दही खाटा नहीं होना चाहिए, दही ताज़ा होना चाहिए है। तो मैं दही ये ताज़ा जमा कर रखा हूँ, तो इससे मैं एक चम्मच दही ले लेती हूँ, ज़्यादा नहीं लेना है, एक चम्मच ही लिया है। तो ये डाल दिया दही। अब इसको हाथ से अच्छी तरह मिक्स कर लेते हैं सारा सामान को। वैसे पानी की ज़रूरत तो बहुत कम पड़ेगी, फिर भी ऐसे मिला लेते हैं इससे। पानी को ये साथ नहीं डालना है, छाटा छीटा लगा लगा के डालना है। ये बिल्कुल आटा केटा हो गया है। अब मैं इसमें एक चम्मच घी डाल देती हूँ। ये एक चम्मच घी डाल दिया है। बिल्कुल अच्छा मलाना है, आटा बिल्कुल सॉफ्ट हो जाएँगे। आटा लगकर तैयार हो गया है। और अब बना लेते पराठा। तो ये मैंने सूखा आटा भी ले लिया है। तो अब बनाते पराठा। तो ये शुरू करते हैं। आज कैसे बच्चे स्कूल से वापस लाएँगे, मेरी पड़ोसन बोल रही थी, तो आज मैं बनाई वैसे बनाएँगे मेरी पड़ोसन भी। और मैं पराठा बना रही हूँ, मेरी पड़ोसन मुझे देख रही है, भाई दीदी कैसे बना रही है आप।
अब लगाएँगे इसमें घी। तो हाथ से ऐसे फैलाना है घी को अच्छी तरह। एक तरफ़ ही लगाया मैंने घी, अब दूसरी तरफ़ इसको पलट देते इस तरफ़ भी घी आ जाएगा। अब इसको भी ऐसे पलट देंगे। तो ये पराठा बनकर तैयार हो गया है। अब ये तवे में डाल देते हैं। बिल्कुल नरम बनेंगे और कस्ता बनेंगे और बहुत ही अच्छा पराठा बनकर तैयार होंगे। ऐसे बनाना मेरे जैसे आप। फिर आपका बच्चे कैसे स्कूल से वापस लाते पराठा को। अब ये दो ही तरफ़ सक गया अच्छी तरह। अब लगा देते इसमें घी। इस पराठे के साथ तो सब्ज़ी की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी खाने में, बहुत ही टेस्ट लगेगा ये। बिल्कुल ऐसा कस्ता बनाना इसको करारा। बच्चे तो और मांगेंगे मम्मी मेरे कल जैसे पराठा बनाना, कल अच्छा बनाया आपने, वैसे मांगेंगे बच्चे। <laughs> बच्चे की चॉइस बहुत अच्छी रहती है। ये मेरे पराठे पककर तैयार हो गया है। अब इसको निकाल लेते हैं। ये मैंने निकाल लिया इस प्लेट में। अब दूसरा पराठा भी डाल देती हूँ मैं। ये भी अच्छी तरह सक चुका है। अब इसको मैं लगा देते घी। दो ही तरफ़ अच्छा सक गया है। ये पराठा भी बनकर तैयार हो गया है। सारा आटा कैसे बनाना है। तो अब निकाल लेते प्लेट में। तो ये निकाल लिया मैंने प्लेट में। तो दोस्तों ये पराठा बनकर तैयार हो गया है। बिल्कुल अच्छा शानदार। और ये दही भी रख दिया मैंने और खड्डी भी रख दी है। और बिल्कुल इतना नरम पराठा बनकर तैयार होया, देखो कितना हल्का है ये। बच्चे खाने में बिल्कुल सब्ज़ी की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी इसमें, ऐसे ही खा जाएँगे। और ये दही भी रख लिया मैंने, दही के साथ और खड्डी के साथ बहुत ही अच्छे पराठे लगते हैं। तो दोस्तों, आज की रेसिपी कैसी लगी आपको? लाइक करें और शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल बटन को दबाइए। बहुत बहुत धन्यवाद आपको। और अगली रेसिपी के लिए मुझे नोटिफिकेशन ज़रूर देना है।